खुश आमदीद। आज की वीडियो में हम बात करेंगे P S Y four zero four के लेसन No.5 की। इस लेसन में हम डिस्कस करेंगे मुख्तलिफ पर्सपेक्टिव की। हम ये देखने की कोशिश करेंगे कि किस तरह से मुख्तलिफ पर्सपेक्टिव हमें बताते हैं कि Abnormal Psychology है क्या, पर्सपेक्टिव का क्या मतलब होता है। इसके अलावा इस लेक्चर में हम biological perspective को ज़ेर बहस लाएंगे। लेक्चर शुरू करने से पहले चैनल को सब्सक्राइब कर दें ताकि नए आने वाली वीडियोज़ आपको बर वक्त मिलती रहे। शुरू करते हैं आज का लेक्चर। पर्सपेक्टिव। पर्सपेक्टिव है क्या? पर्सपेक्टिव का लफ्ज़ी मतलब होता है नज़रिया। अब मुख्तलिफ साइकोलॉजिस्ट ने Abnormal Psychology को मुख्तलिफ नज़रियात से देखा। किसी ने कहा कि जो एबनॉर्मलिटी है वो जनाब होती है biological factors की वजह से, किसी ने कल्चरल फैक्टर्स की बात की, किसी ने इरेशनल बिलीव्स की बात की, किसी ने अनकॉन्शियस की बात की। ये सारी चीज़ें मैं आपको बताऊंगा, लेकिन पर्सपेक्टिव की डेफिनेशन बताते हुए मैं आपको सिर्फ ये बता दूं, वो ये है कि पर्सपेक्टिव जो है वो कोई भी थ्योरी होती है, मॉडल होते हैं जो ये बताने की कोशिश करते हैं कि कोई भी बिहेवियर जो है ऐसा है तो वो क्यों है, या Abnormal Behavior ख़ास तौर पे हम बात करें तो उसकी वजह क्या है। तो मैंने इसकी तीन चार मिसालें भी आपको दी। तो ये हो गया पर्सपेक्टिव की डेफिनेशन और उसकी मिसालें। ये तीन नंबर का सवाल पेपर में आया था, तो ये याद आप अच्छे तरीके से कर लें। ये पर्सपेक्टिव की डेफिनेशन मैंने हाईलाइट कर दी है, ये आप याद भी कर लीजिएगा। इस पूरे पैराग्राफ में ये वही मुख्तलिफ मॉडल्स की बात कर रहा है जो कि मैंने शुरू में आपको बताया कि किस-, किसी ने अनकॉन्शियस पर बात की। तो जैसे अभी ये मैं हाईलाइट किया है, ये एम सी क्यूज़ में पूछे गए हैं। कोग्निटिव बिहेवियरल मॉडल एम्फसाइज करता है किस पर, the ways in which it is learned and in thinking that underlines behaviour. Cognitions का मतलब ही यही होता है कि, अ, सीख, समझना, जानना, और जानने के अमल को भी कोग्निटिव कोग्निशन कहते हैं। तो ये इस पे एम्फसाइज करते हैं कि हमने किस तरह से चीज़ें सीखी हैं। मैं इसकी मिसाल दूँ, अ, जैसे फोबिया। फोबिया होता है कि हम, अ, डरते हैं किसी भी चीज़ से। अगर, अ, किसी कोई सांप से डरता है, कोई आग से डरता है, कोई अंधेरे से डरता है, तो ये लर्नड एक्सपीरियंस है हमारा। तो ये कि, अ, इसको कोग्निटिव बिहेवियरल मॉडल एक्सप्लेन करता है। उसके बाद ह्यूमनिस्टिक मॉडल जो है ये स्ट्रेस करता है role of values and choices पर। इसी तरह ये दो चार नाम, जैसे ये साइकोडायनेमिक मॉडल एम्फसाइज करता है अनकॉन्शियस पर, तो ये आप दो चार नाम याद रख लें और इसकी तारीफ़ याद रख लें। देखें, Abnormal Behavior जो होता है उसकी मुख्तलिफ वज-, वजूहात होती हैं और ये वजूहात मुख्तलिफ मॉडल्स बता रहे होते हैं। कोई भी एक मॉडल तमाम की तमाम वजूहात नहीं बताता। इसमें सबसे पहला जो पर्सपेक्टिव है वो बायोलॉजिकल है। ये हमें बताता है कि एबनॉर्मलिटी जो है उसकी जो रूट काज है वो या तो जीन्स हो सकते हैं। इंसान के जिस्म में कुछ केमिकल्स हो, होते हैं जो मालूमात को एक जगह से दूसरी जगह पहुंचाते हैं, जो neurotransmitters कहलाते हैं। उनकी ख़राबी हो सकती है, न्यूरॉन्स की ख़राबी हो सकती है, Hormones की ख़राबी हो सकती है किसी किस्म की। जीन्स से भी कुछ ख़राबी जो है वो पेरेंट्स से बच्चों में आती है। तो biological perspective का ये काम है। देखते हैं मज़ीद इसमें क्या कहते हैं। Typically they point out the problems in brain anatomy, brain chemistry और brain circulatory system as the cause of such behaviour. वो यही बातें बता रहे हैं। अब इसमें उसने तीन बातें बताई हैं, ब्रेन एनाटॉमी, ब्रेन केमिस्ट्री और ब्रेन सर्कुलेटरी। तो इन तीन वजूहात को हम अलग अलग भी देखते हैं इनफरादी तौर पर। Brain anatomy and abnormal behavior. Brain is composed of 100 billion nerve cells called neurons and thousands of billions to support these cells called glia plus glial cells. Plus का मतलब होता है कि उसका जो मजमूआ है। तो बताना ये चाह रहा है कि इंसानी जिस्म में जो मालूमात का तबादला होता है वो न्यूरॉन्स के ज़रिए से होता है। मैं आपको बताऊं, अगर कोई गर्म चीज़ है उसको हम टच करते हैं तो जो सेंस होती है हमारी उंगली कि ये चीज़ गर्म है, तो वो सिग्नल कितनी जल्दी हमारे दिमाग तक पहुंच जाता है। ये सारा न्यूरॉन्स का काम है। अब न्यूरॉन्स एक दूसरे के साथ फिज़िकली नहीं मिले होते। न्यूरॉन्स के एक न्यूरॉन से दूसरे न्यूरॉन के दरमियान गैप होता है। उस गैप को फिल करने के लिए न्यूरोट्रांसमीटर मौजूद होते हैं। न्यूरोट्रांसमीटर क्या करते हैं, एक न्यूरॉन से मैसेज पकड़ते हैं और दूसरे न्यूरॉन को दे देते हैं। इस तरह से मालूमात एक जगह से दूसरी जगह पहुंचती है। तो होता ये है ब्रेन ब्रेन एनाटॉमी में कि ये जो neurotransmitter है ना, ये ख़राब होना शुरू हो जाते हैं, ये काम करना छोड़ देते हैं। जैसे आ, मैं मिसाल दूँ हंटिंगटन्स डिज़ीज़, इसमें जो neurotransmitters हैं जो कि पैगाम एक जगह से दूसरी जगह पहुंचाते हैं, वो गैप जो होता है एक नर्व एक न्यूरॉन से दूसरे न्यूरॉन के दरमियान, अब न्यूरोट्रांसमीटर ही काम करना छोड़ गए तो मैसेज सही तरीके से नहीं पहुंच सकेगा, जिसकी वजह से जो ख़ास किस्म का एक सिग्नल जनरेट हुआ है वो पैगाम दिमाग तक नहीं पहुंच सकेगा। जब दिमाग तक नहीं पहुंचेगा तो उसका जो सोल्यूशन दिमाग बताता है, जैसे गर्म चीज़ को हाथ लगाने से जो सोल्यूशन दिमाग ने बताया कि हाथ हटा लो, तो ये दिमाग नहीं बता सकेगा। तो अब हंटिंगटन डिज़ीज़ की जो अलामत होती हैं इसने लिखी हुई है, violent emotional outburst, memory loss, suicidal thinking, involuntary body movement और एब्सर्ड बिलीफ्स। तो ये इसकी कुछ मिसालें हैं। अब देखें, ये कुछ इसकी मिसालें हैं और ज़ाहिर सी बात है जब सिग्नल एक जगह से दूसरी जगह नहीं पहुंच सकेगा, मालूमात नहीं होगी, तो इस तरह के फिर जो सिम्टम्स हैं या जो बीमारियां हैं वो हमें नज़र आना शुरू हो जाएगी, बिहेवियर अब नॉर्मल होना शुरू हो जाएगा।
ये जो मैंने हाईलाइट किए हुए हैं ये एमसीक्यूज़ के हवाले से भी अहम हैं। The disease has been linked in part to a loss of cell in a basal ganglia and cortex. Brain chemistry and abnormal behavior. Biological researchers have also learned that psychological disorder can be related to problems in the transmission of message from neuron to neuron. ये वही सारी बातें हैं जो मैंने बताई कि एक न्यूरॉन से दूसरे न्यूरॉन तक मैसेज किस तरीके से ट्रांसफ़र होता है। उसके बाद न्यूरॉन का स्ट्रक्चर है वो हम देख लेते हैं कि क्या है। ये देखें, ये है न्यूरॉन, ये पूरा न्यूरॉन है और इसके गिर्द ये जो है ये डेंड्राइट है, ये जो निकली हुई हैं शाखें, ये है, ये है डेंड्राइट। अब डेंड्राइट के ज़रिए से जो है एक सिग्नल निकलता है और दूसरे न्यूरॉन का डेंड्राइट उसे रिसीव करता है। लेकिन ये डेंड्राइट ऐसा नहीं है कि यूँ मिले हुए हों एक दूसरे के साथ, नहीं, इन डेंड्राइट के दरमियान वक्फ़ा होता है, थोड़ा सा गैप होता है जिसको साइनेप्स कहते हैं। साइनेप्स से जो मालूमात का ट्रांसफ़र होता है वो neurotransmitter के ज़रिए से होता है। देखें ये एक डेंड्राइट आ रहा है, ये उसने जूम करके दिखाया हुआ है, ये जो यहाँ उसने दिखाया है हमें, ये जूम करके दिखाया है। एक डेंड्राइट में ये देखें क्या है, neurotransmitter है, ये neurotransmitter लिखा हुआ है सबसे ऊपर, ठीक है। और ये neurotransmitter रिलीज़ हो रहे हैं, ये यहाँ पर अगर आप देखें इस जगह पे तो ये neurotransmitter रिलीज़ हो रहे हैं और उसके बाद receptor side of receiving neuron, अब यहाँ पर ये neurotransmitter रिलीज़ हुए और इस जगह पर, तकरीबन इस जगह पर दूसरे न्यूरॉन के डेंड्राइट आप मौजूद होंगे, ठीक है, यहाँ पे इन जगहों पे। तो ये है इसके कुछ साख्त। उसके बाद ये न्यूरॉन्स के कुछ उसने हिस्से बताए हैं। डेंड्राइट सबसे आखिरी, सेल बॉडी मेन सेल होता है, एक्सोन, एक्सोन और डें, ये सेल बॉडी और डेंड्राइट के दरमियान एक्सोन होता है। उसके बाद इलेक्ट्रिकल इम्पल्सिस, neurotransmitter और साइनेप्स, साइनेप्स गैप होता है, ये इंपॉर्टेंट है। तो इस पैराग्राफ में ये वही बातें बता रहे हैं जो मैंने बताई। An impulse is first received by neurons dendrite, antenna like extensions located at the end of neuron. First there is it travel down to neuron axon and a long fiber extended from the neuron's body. Finally it is tra- transmitted through the nerve ending at the end of neuron to dendrite of another neurons. तो ये सारी वही बात है, एक न्यूरॉन से आती है और दूसरे न्यूरॉन की तरफ चली जाती है। An electrical impulse reaches a neuron's ending. The nerve ending is stimulated to release the chemical called neurotransmitter. एक न्यूरॉन से इलेक्ट्रिकल सिग्नल जनरेट होता है और उसके एंडिंग पार्ट से neurotransmitter फिर रिलीज़ होता है। ये सिग्नल, इलेक्ट्रिकल सिग्नल जो है, यही neurotransmitter रिलीज़ करवाने का सबब बनता है। आपको यहाँ पर एक मज़े की बात बताऊँ, ये जो इलेक्ट्रिकल सिग्नल जनरेट होता है इसी की मदद से लाइट डिटेक्ट की जाती है।
जैसे अगर आपने फ़िल्मों में देखा हो अक्सर तो वो सर पे बहुत सी नोब लगाए बैठे होते हैं और वो लाइट डिटेक्ट कर रहे होते हैं, तो यही वो इलेक्ट्रिकल सिग्नल्स को महसूस करके लाइट डिटेक्ट करते हैं। उसके बाद neurotransmitter की कुछ ये टाइप्स बता रहा है। neurotransmitter की जो टाइप्स है वो ये है सेरोटोनिन, डोपामिन और जी ए बी ए गाबा। तो ये मुख्तलिफ़ किस्म के neurotransmitter है जो कि एसोसिएटेड है मुख्तलिफ़ एक्टिविटीज़ के साथ। अब depression for example has been linked with in the part of low activities of neurotransmitter serotonin and norepinephrine. अब जो डिप्रेशन है ये किसके साथ लिंक है? सेरोटोनिन और न्यूरोपाइनफ्रिन के साथ। एमसीक्यूज़ में बहुत बार पूछे गए हैं ये। एंजाइटी वो किसके साथ लिंक है? जी ए बी ए के साथ। सिजोफ्रेनिया किसके साथ लिंक है? डोपामिन के साथ। तो ये तीनों इंतहाई अहम है एमसीक्यूज़ के हवाले से। उसके अलावा इसका तीन नंबर का सवाल भी बन सकता है कि मुख्तलिफ़ तरह के neurotransmitter के नाम बताएं और उनका फंक्शन बताएं। उसके बाद है एंडोक्राइन ग्लैंड। एंडोक्राइन ग्लैंड ये भी बायोलॉजिकल डोमेन में आता है। तो एंडोक्राइन ग्लैंड ये neurotransmitter या न्यूरॉन्स के साथ मिलकर मुख्तलिफ वाइटल एक्टिविटीज़ को कंट्रोल कर रहे होते हैं, जिसमें ग्रोथ हो गई, रिप्रोडक्शन हो गई, सेक्सुअल एक्टिविटीज़ हो गई, हार्ट रेट हो गई, बॉडी टेम्परेचर हो गया, एनर्जी, उसके अलावा स्ट्रेस। तो ये एंडोक्राइन सिस्टम है। एंडोक्राइन सिस्टम पूरे जिस्म में मौजूद होता है और मैंने बताया कि ये न्यूरॉन्स के साथ मिलकर ये मुख्तलिफ वाइटल एक्टिविटीज़ को कंट्रोल करता है। एंडोक्राइन ग्लैंड्स में मुख्तलिफ़ किस्म के ग्लैंड्स होते हैं और वो मुख्तलिफ़ किस्म के हार्मोन खारिज करके हार्मोन खून में शामिल करते हैं या खून में खारिज करते हैं और उसकी वजह से जो मुख्तलिफ़ किस्म के एक्शंस हैं वो परफॉर्म होते हैं। जैसे मैंने बताया हार्ट रेट हो गया, बॉडी टेम्परेचर हो गया और मुख्तलिफ रिप्रोडक्शन हो गया, ग्रोथ हो गई। तो ये इसका है सारा सीन। इसकी मिसाल जैसे इसने दी है, जब हमें स्ट्रेस होता है तो उस वक्त एड्रीनल ग्लैंड क्या करते हैं, जो कि किडनी के करीब मौजूद होते हैं, वो कॉर्टिसल हार्मोन को खारिज करते हैं। कहाँ? खून में शामिल करते हैं और उसकी वजह से इंसान का स्ट्रेस जो है वो कम हो जाता है। यहाँ पर तीन एमसीक्यूज़ बन सकते हैं। सबसे पहला, कौन सा ग्लैंड जो है वो कॉर्टिसल रिलीज़ करता है, एड्रीनल ग्लैंड कहाँ पर मौजूद होता है, दो हो गए, और कॉर्टिसल या स्ट्रेस के लिए कौन सा हार्मोन इस्तेमाल होता है। तो ये तीन एमसीक्यूज़ यहाँ बन सकते हैं। Abnormal secretion of this chemical, कौन सा केमिकल, कौन सा हार्मोन? कॉर्टिसल। कॉर्टिसल की एबनॉर्मल सिक्रेशन होगी, ज़्यादा हो जाए या कम हो जाए, तब क्या होगा? एंजाइटी हो सकती है या मूड डिसऑर्डर हो सकते हैं। मिसाल के तौर पर डिप्रेशन और मेनिया, ये हम आगे पढ़ेंगे, इनकी डिप्रेशन क्या है, मेनिया क्या है। तो ये देखें, ग्लैंड्स हार्मोन खारिज करते हैं, हार्मोन भी किस तरह से लिंक्ड है Abnormal Psychology के साथ।
उसके बाद है Genetic Factors. तो मैं बता रहा था कि जीन्स वो मादा होता है जो खसूसियात वालिदैन से बच्चों में मुंतकिल करवाते हैं। बहुत सी ऐसी बीमारियां हैं जैसे सिज़ोफ्रेनिया हो गया, मूड डिसऑर्डर हो गया, अल्जाइमर डिजीज़ हो गया, इनमें पेरेंट्स से बीमारी बच्चों में मुंतकिल हो जाती है। तो हालांकि कोई ख़ास किस्म का जीन्स अभी तक नॉमिनेट नहीं किया गया कि इस जीन्स की वजह से ये बीमारी बच्चों में मुंतकिल होती है, लेकिन अभी इसके कुछ शवाहिद ही मिले हैं, मगर किसी कोई एक जीन्स नहीं नॉमिनेट किया गया। Next is viral infection. Viral infection are also key component of abnormal behavior. Viral infections की वजह से भी सिज़ोफ्रेनिया हो सकता है, इंटेलेक्चुअल डिसेबिलिटी हो सकती है। अभी तक हमने ये पढ़ा कि Abnormal Behavior बायोलॉजिकली होता है और biological perspective की डोमेन में हमने ये पढ़ा कि इंसान का जिस्म, उसकी साख्त ही दरअसल Abnormal Behavior की वजूहात होती है। ये biological perspective कहता है। आगे और भी पर्सपेक्टिव होंगे, लेकिन biological perspective यही कहता है कि इंसान का जिस्म और उसके जिस्म में होने वाली मुख्तलिफ तब्दीलियाँ ही दरअसल Abnormal Behavior की वजह होती है। कौन कौन सी वजूहात हमने पढ़ी? एक तो Genetic Factor, Viral infection हमने पढ़ा, different type of Hormones, neurotransmitters में ख़राबी हो, तो इन वजूहात की बुनियाद पर, इन वजूहात पर Abnormal Behavior मैनिफेस्ट होता है। ये तो बताई biological perspective ने वजूहात कि क्यों होता है। अब इसका ट्रीटमेंट भी biological perspective ने बताया, वो भी देखते हैं। The three leading kinds of biological treatment used today are drug therapy, brain stimulation, psychosurgery. इंतहाई इंपॉर्टेंट है ये। इसमें सबसे पहला हम देखते हैं ड्रग थेरेपी। ड्रग थेरेपी में मुख्तलिफ़ किस्म की अद्वियात दी जाती है, जिसमें एंटी एनजाइटी हो गया, एंटी डिप्रेसेंट ड्रग्स, ड्रग से मुराद है दवाई, तो ये दी जाती है पेशेंट को। तो उसके बाद जो है इसका Abnormal Behavior किसी हद तक कंट्रोल हो जाता है। Drug therapy is by far the most common of three approaches. और उसके बाद है इलेक्ट्रोकन्वल्सिव थेरेपी, ई सी टी भी कहलाती है ये। इसमें क्या होता है, सबसे इसमें जो एम सी क्यूज़ पूछा गया है, the oldest and most controversial approach E C T, M C Qs पूछा गया है ये। तो इसमें क्या होता है जनाब, पेशेंट के सर पे वो इलेक्ट्रोड लगा दिए जाते हैं और उसको पैंसठ से एक सौ चालीस वोल्ट डिपेंड करता है उसकी सिवेरिटी पर कि पेशेंट किस हद तक सिवियर इल है, तो उसके हिसाब से उसको मुख्तलिफ वोल्ट दिए जाते हैं, जिससे होता ये है कि उसका जो ब्रेन है सीज़र हो जाता है, मतलब ब्रेन सीज़र होता है कुछ मिनट के लिए, और जो डिप्रेस होता है उसका स्ट्रेस होता है वो रिलीज़ हो जाता है।
अच्छा, इसका ये नहीं है कि आए रोज़ इसको ईसीटी दे दी जाए किसी भी पेशेंट को, हर रोज़ नहीं। इसका जो सेशन है सात से नौ ईसीटी दी जाती है दो और तीन दिन के बाद। Many patient feel considerably less depressed. अच्छा, ये सिर्फ डिप्रेशन के पेशेंट पेशेंट के लिए दी जाती है ईसीटी। और उसके बाद है न्यूरो सर्जरी, और ये भी एक तरह से बायोलॉजिकल ट्रीटमेंट है न्यूरो सर्जरी, ब्रेन सर्जरी की जाती है इसमें मुख्तलिफ़ किस्म की। तो ये था आज का लेक्चर। इस लेक्चर से जो सवालात बन सकते हैं मैंने बता दिए, दोबारा से बता देता हूँ। एक तो यही आएगा ट्रीटमेंट कैसे करते हैं। उसके अलावा सबसे पहला जो है पाँच नंबर का पूछा जाएगा पर्सपेक्टिव क्या होता है, पर्सपेक्टिव की मुख्तलिफ़ टाइप्स बताएं कौन कौन सी है। तीन neurotransmitter के नाम और उनका फंक्शन बताएं। एमसीक्यूज़ भी मैंने हाईलाइट कर दिए और जो डेफिनेशंस थी वो भी हाईलाइट कर दी, जो क्वेश्चंस थे वो भी मैंने बता दिए। अब अगर ये वीडियो पसंद आई है तो लाइक कर दें, चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं अगले लेक्चर में, तब तक अल्लाह हाफिज़।